बच्चों एट्थ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन में ये बोल रहा है let the moment of inertia of hollow cylinder, हाँ एक हॉलो सिलेंडर है, इसको टू डी बना लेते हैं, छोड़ो। हॉलो सिलेंडर है जिसका इनर रेडियस दस सेंटीमीटर है और आउटर रेडियस बीस सेंटीमीटर है। लेंथ उसकी दी हुई है कुछ आ, कितना थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। और इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है आई। अब the radius of thin cylinder, एक थिन सिलेंडर बनाना है, जैसे वो थिक सिलेंडर है ना, थिन सिलेंडर बनाना है सेम मास का, सर that same length का भी होना चाहिए, I think length से मतलब नहीं है वैसे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम हो। तो बच्चों वाला क्वेश्चन है बच्चों, ये क्या है, ये डिस्क है और उसमें से एक अंदर वाला डिस्क कटा हुआ है, ये सारा खेल है। तो ऐसे में एम मास अगर मान लेते हैं इस पूरे को, तो m into zero point two का स्क्वायर माइनस जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर, ये हो गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका, और ये दिया है तुम्हें आई। क्या किया, बड़े डिस्क में से छोटे डिस्क को काट के निकाल दिया, तो रेस्ट का हो गया, ठीक। और अब इससे रिंग बनाना है बच्चों। हॉलो सिलेंडर का क्या होता है, रिंग होता है, जिसका थिकनेस ना हो वो रिंग की तरह होता है, और लेंथ काम करता नहीं सिलेंडर में, तुम जानते हो वो रिंग की तरह बिहेव करता है। तो एम इंटू आर स्क्वायर के बराबर सेम मोमेंट ऑफ इनर्शिया का एक सिलेंडर रिंग टाइप का बनाना है, खत्म। एम से एम कट जाएगा, आर की वैल्यू निकल जाएगी, कितनी, जीरो ए स्क्वायर प्लस, अच्छा ये डिस्क है ना, वन बाई टू होता है, ये डिस्क है तो one by two M R square होता है, सॉरी डिस्क है ना तो one by two M R square, तो आर कितना हो जाएगा बच्चा, one by two zero point one का स्क्वायर प्लस पॉइंट वन का square, that is A plus B A minus B करो तो point three into zero point one का रूट आ जाएगा। क्या हो जाएगा, तो three upon two into one hundred, ये अंडर रूट ये हो जाएगा, सही है। और अगर ये हो जाएगा, ये तो हो रहा है ना, कुछ गलती तो नहीं की ना मैंने, moment of inertia the radius of cylinder, thin cylinder same mass, ठीक है, कितना आएगा बच्चों, ये one point five by ten root में कितना आंसर है, वन पॉइंट फाइव का रूट, वन पॉइंट फाइव का रूट कितना आता है, आ, कितना आएगा, वन एक सौ वन पॉइंट टू वन आता है ग्यारह का, वन पॉइंट सिक्स नाइन आता है तेरह का, वन फोर्टी फोर बारह के आसपास आ रहा है, यानी one point two upon ten, ये मीटर में है तो सेंटीमीटर बदलने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आएगा, अप्रॉक्सीमेट है बच्चों ये बारह आना चाहिए आई थिंक, आंसर तुम देख लेना, मेरे ख्याल से वही होगा, होना वही चाहिए, ठीक ना। ठीक, पाँच परसेंट बैटरी रह गई है, गड़बड़ी होने वाला है, जल्दी से हम देखेंगे और करेंगे। ये हो गया फटाफट, सॉरी ये कौन सा क्वेश्चन था, एट्थ नाइन्थ क्वेश्चन, जल्दी जल्दी करना है, आप लोगों का एग्ज़ाम है इसलिए मैं चाह रहा था कि एग्ज़ाम से पहले एक बार देख लो इसको। नाइन्थ क्या क्वेश्चन बोल रहा है, a particle mass twenty gram is release with an initial velocity five metre, ठीक है, यहाँ पे ए पे वो फाइव मीटर पर सेकंड से छोड़ा गया, कर्व पाथ है as shown in a figure, the point A is at height from B, B से कितनी हाइट पे है, एच हाइट पे है। द पार्टिकल साइड स्लाइड्स होना चाहिए along the frictionless surface, okay. When the particle reaches point B its angular momentum about O, slides frictionless है तो इसका मतलब रोल नहीं करेगा, केवल स्लाइड करेगा। तो अगर स्लाइड करेगा तो तुम जानते हो V square equal to U square plus two G H, काम खत्म, नीचे जा रहा है तो फाइनल वेलोसिटी we का square equal to U square पाँच का स्क्वायर पच्चीस plus two into G ten, और एच कितना है बच्चों, दस मीटर, ठीक। आंसर आया दो सौ पच्चीस का रूट that is पंद्रह, वेलोसिटी हो गई पंद्रह। अब पूछा क्या angular velocity, angular momentum, angular momentum क्या होता है, किसके अबाउट एंगुलर मोमेंटम, ओ के अबाउट। तो angular momentum about O, mass into velocity into उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस तुम्हें दिख रहा है कि ट्वेंटी सेंट ट्वेंटी मीटर हो जाएगा। तो मास कितना है twenty gram, that is twenty gram मतलब ट्वेंटी इंटू टेन की power minus three, M into G ten, नहीं एम इंटू वी, वी कितना है पंद्रह, M V into R, M V R perpendicular दस, बीस, पंद्रह दूनी तीस और इंटू टू साठ, आंसर छः के आसपास आना चाहिए। सेकंड आंसर होगा, बाकी मैं सॉल्व करने नहीं जा रहा हूँ, मतलब सिक्स, मतलब सेकंड आंसर होगा मेरे ख्याल से। आंसर सही है, मैं इतना क्योंकि चारों वैल्यूज अलग अलग दिख रही हैं नंबर में, इसलिए डायरेक्ट सिक्स का आंसर लगाओ, काम खत्म करो। इतना टाइम नहीं है अपने पास कि हम चेक करें। अलग अलग छः तीन दो एक दो में रहता तो दोनों का एग्जैक्ट चेक कर लेते। दस, a thin circular plate of mass M and radius R density, बच्चों वाला क्वेश्चन होता है ये सब। डेंसिटी इतना, constant radius R, the moment of inertia of circular plate about an axis, perpendicular plate. देखो बच्चों ये डिस्क है और मास डेंसिटी तुम्हें दे रखी है rho equal to rho naught into R, है ना, मास डेंसिटी।
डिस्टेंस, हाँ ठीक है, डेंसिटी मतलब मास पर वॉल्यूम है ना, तो the moment of inertia sir, बस तो रिंग ले लो एक, ऐसे तो सभी क्वेश्चन में यही करते हैं, सभी क्वेश्चन में यही करते हैं। रिंग ले लो, आर डिस्टेंस पे डी आर थिकनेस का एक रिंग, ठीक है। तो इसका मास कितना हो जाएगा अगर थिकनेस टी मान लें, जो कि बाद में कट जाएगा, हमें उसे मतलब नहीं है। क्या पूछा है, एक मिनट, सर्कल प्लेट मास दिया है, रेडियस आर, ओके, तो ये तो मास दिया है, तो रेडियस कैपिटल आर तक निकालना पड़ेगा पहले। R distance from its centre, okay, moment of inertia होता है बच्चों, तो पहले मास निकालना पड़ेगा, जिससे क्योंकि मास को इक्वेट करके हम रेडियस निकाल पाएँगे। रेडियस भी दे रखा है, डेंसिटी भी दे रखा है, क्या चाहता है भाई। चलो ठीक है, तो करते हैं। कुल मास एम है, मास से मतलब नहीं है। आ, क्या हो जाएगा, टू पाई आर डी आर, ये हो गया area into thickness into density, ये हो जाएगा छोटा सा मास डी एम। क्या हो जाएगा, छोटा सा मास डी एम। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा, D M into R square, ring type का होगा ना, तो ये हो जाएगा moment of inertia D I, ring elemental mass का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, रिंग का moment of inertia, total moment of inertia हो जाएगा इंटीग्रेशन। तो डी एम की वैल्यू हो जाएगी टू पाई, ये आर और ये आर, आर स्क्वायर, ये आर एक और है, आर की power four T rho naught into D R, that is two pi T rho naught R की power five in by five की पावर जीरो से लेके, अ, आर तक, two pi rho naught T R की पावर फाइव बाई फाइव, ये हो गया हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया। लेकिन ये सब मास के टर्म में लाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक बार मास निकालना पड़ेगा। तो मास कितना दिया है देखना, two pi R D R area into thickness into rho naught into R का इंटीग्रेशन जीरो से लेके कैपिटल आर तक, ये एम की वैल्यू लास्ट में रिप्लेस कर दोगे, two pi T rho naught और आर स्क्वायर डी आर का integration R cube by three, capital R रख दोगे, लिमिट रख दोगे तो ये आ जाएगा। इसको मास से रिप्लेस कर देना है, तो two pi T into rho naught, two pi T into rho naught ये हो गया, और आर क्यूब तीन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और तीन से डिवाइड कर लेते हैं, तो इस आर का क्यूब अलग करो और आर स्क्वायर अलग करो, आर फाइव है ना, क्यूब अलग करो, फाइव अलग करो, ये हमारा मास है।
ये क्यूब अलग कर लिया मैंने, ये हमारा मास है, तो कितना बचेगा, three by five M R square, ये बचेगा। अब कंपेयर कर दो उससे, तो थ्री बाई फाइव आंसर आ रहा है हमारा, फर्स्ट आंसर है, ठीक है ना। तो कुल मिला के थोड़ा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन था, इसने क्या कर दिया, लेंदी कर दिया, थोड़ा क्वेश्चन लेंदी कर दिया। ग्यारहवां, solid sphere of solid cylinder identical radii approaches an incline the same linear velocity, both rolls without slipping all throughout. तो बच्चा एक क्या है स्फीयर और दूसरा है सॉलिड सिलेंडर, दोनों जो है इसके ऊपर चढ़ जाते हैं। मैक्सिमम हाइट पूछा है, है ना, ठीक है, मैक्सिमम हाइट पूछा है। तो बच्चों रोलिंग और स्लाइडिंग करते हुए चढ़ जाते हैं। तो भाई सॉलिड सिलेंडर का अगर देखें तो एनर्जी होती है half M V square plus half I omega square, ये दोनों की एनर्जी होती है, चाहे स्फीयर ले लो चाहे सिलेंडर, टोटल एनर्जी यही होती है, रोटेशनल प्लस ट्रांसलेशन। यही किसके बराबर हो जाएगा, एम जी एच के। तो दोनों का अब तुम डिवाइड कर लो, तो भैया half mass M identical radius, identical radius solid sphere and solid cylinder of identical radius approaches, radius identical है, मास के बारे में कुछ नहीं दिया है, ठीक है, मास के बारे में क्यों नहीं दिया, क्योंकि कटने वाला है, ठीक है। तो M V C equal to तुम क्या कर लोगे, linear velocity, same linear velocity V C के टर्म में वी सी सेम है, तो वी स्क्वायर प्लस हाफ, पहले किसका पूछा है, स्फीयर का, तो स्फीयर का आई रख लो, two by five M R square into omega square is equal to M G H of sphere upon half M V का स्क्वायर, सिलेंडर का तो यही हाफ आई हो गया सिलेंडर का M R square by two, solid cylinder है ना, हाँ, इंटू ओमेगा स्क्वायर। अब ये हो गया M G H of cylinder, सब एम जी एम जी कट गया, सब कट गया, क्या बचा देखो तो, आ, देखो हाफ एम स्क्वायर कॉमन लेते हैं, ये वी हो जाएगा, ये भी वी हो जाएगा, तो हाफ एम स्क्वायर कॉमन ले लो और कट दो, क्या बचेगा वन प्लस हाफ कट गया तो टू बाई फाइव बचेगा यहाँ पे बस, upon one plus one by two बचेगा, खत्म। H of sphere over H of cylinder, इतना फाइव वन फाइव two seven by five over three by two, Fourteen by fifteen answer, हाँ फोर्थ। बच्चों वाला क्वेश्चन है एकदम, कुछ भी नहीं है, केवल क्वेश्चन करना है और कुछ नहीं, बस मेहनत करते रहो, थोड़ा दिमाग लगाओ, डरो नहीं, बस अप्रोच करो। सिलिंड्रिकल, ये तो क्लास में भी किसी बच्चे ने पूछा था मेरे ख्याल से, सबने पूछा ही होगा। A cylindrical solid box of length point three metre is held horizontal with one of its side of platform. भैया एक प्लेटफॉर्म है जिसकी हाइट पाँच मीटर है, इसके ऊपर एक बॉक्स है, यहाँ पे इसको रख दिया गया है। बॉक्स की लेंथ कितनी है, एल है। When released it slips off the table in very, ठीक है, ओके, रिलीज्ड। अब रिलीज करने पे ये थोड़ा सा जैसे ही झुकेगा ये गिर जाएगा, ठीक है। The angle by which, question देखो बच्चों, पहले क्योंकि मैं करा चुका हूँ इसलिए मुझे याद है ये क्वेश्चन। तुम देखोगे कि जब ये बाहर आने लगेगा ना ऐसे, तो जब सेंटर ऑफ मास बाहर आएगा तो वो वेट लगाना शुरू कर देगा। और थोड़ा सा ये क्वेश्चन कचड़ा दिया हुआ है, मुझे नहीं लगता कि बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। तो अब क्या है, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि जब ये है तो यहाँ टॉर्क जो लग रहा है वो एम जी है और ये डिस्टेंस एल बाई टू है। इससे एक टॉर्क मिलेगा, इस टॉर्क के कारण ये घूमना शुरू कर देगा। वैसे ये प्रोसेस पूरा प्रोसेस में है कि भाई होना तो ये चाहिए कि जब यहाँ से है तब से टॉर्क लगना शुरू हुआ, फिर और आगे गया तो और टॉर्क लगा, फिर और आगे गया तो और टॉर्क लगा, और लास्ट में मैक्सिमम टॉर्क तब तक लगेगा इतना। लेकिन उस सब का देने का मैं नहीं समझता हूँ कि मेंस लेवल पे इतना क्वेश्चन देगा एक। और दूसरा ये एक बार सॉल्व कर चुका हूँ तो मुझे आइडिया है कि ये क्या चाहता है, ठीक। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि जस्ट ये जब ऐसे जा रहा है ना, बहुत कम टाइम में ये सब हो रहा है, तो इसको नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं कि ये पूरे प्रोसेस को यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ जाने के प्रोसेस को नेग्लेक्ट करके सीधा बोल सकते हैं कि ये जब ऐसा होगा तो टॉर्क कितना होगा। तो ये कितना बच्चों, एम जी, और ये डिस्टेंस एल बाई टू, तो हो जाएगा M G into L by two का टॉर्क। ये हमारा क्या प्रोड्यूस करेगा, I alpha, torque equal to I alpha. और ये रॉड टाइप का है, रेक्टेंगुलर बॉक्स सॉलिड बॉक्स है, तो रॉड टाइप का उसको मान लेंगे। तो अल्फा जो हो जाएगा वो हो जाएगा M G L by two over M L square by three, एक एंड के अबाउट है ना, घूम रहा है, तो M L square by three torque produce करेगा। तो हो गया, क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू, एम से एम कट जाएगा, जी बाई एल, ये अल्फा प्रोड्यूस होगा। अब अल्फा पता है, और ये कितना मीटर है, पाँच मीटर नीचे आने में जो टाइम लगेगा, ये हाइट पाँच मीटर है यहाँ से आता है, पाँच मीटर आने में जो टाइम लगता है वो कितना लगता है, टू एच अपॉन जी।
अंडर रूट है ना, ये टाइम लगेगा। तो ये अल्फ़ा हो गया, तो ओमेगा कितना हो गया बच्चों, ओमेगा अल्फ़ा इंटू टी होगा क्योंकि इनिशियल ओमेगा तो जीरो है, अल्फ़ा है three G by two L और टी दिया है zero point zero one second, zero point zero one second, ठीक है, ये ओमेगा हो गया। अब ओमेगा तुम्हें पता है, अल्फ़ा पता है, तो इस ओमेगा से चलते हुए जितनी देर में गिरेगा टू एच अपॉन जी, उतनी देर तक थीटा घूमेगा, तो theta equal to omega into total time जो घूमने में लगा, three G by two L into zero point zero one into root two H, पाँच मीटर अपॉन जी टेन, ये तो कट के वन हो गया, बचा क्या, यही हमारा आंसर है। थ्री जी हो गया ten, zero point zero one upon two, length बताओ, length of box zero point three, ये हमारा आंसर है। एक पॉइंट से एक पॉइंट गया, एक जीरो से ये गया तो ये तो वन हो गया, थ्री से थ्री कट गया, one by two zero point five second radian, इतना एंगल घुमा zero point five radian, radian में ना खत्म, थर्ड आंसर है हमारा। तो इस तरह से मैं केवल ये बताना चाहता हूँ बच्चों, क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, थोड़ा सा ये क्वेश्चन अच्छा है, समझ में नहीं आएगा शुरू में, एक दो बार पढ़ना पड़ेगा, लेकिन एक चीज़ समझो, मेंस के क्वेश्चन क्योंकि आसान होते हैं इसलिए ज़्यादा हाई फाई मत सोचो, बेसिक्स पे सोचो, बेसिक्स पे कि हो ही क्या सकता है क्वेश्चन को, है ना। Two coaxial disc having moment of inertia I one I two coaxial, एक ही एक्सिस पे दो डिस्क हैं, एक ये है और एक ये है। Moment of inertia I one I one by two rotating with respective angular velocity omega one and omega, ये ओमेगा से घूम रहा है और ये ओमेगा वन बाई टू से घूम रहा है, कॉमन एक्सिस के about, they are brought in contact with each other, common angular velocity, okay. कुल मिला के एनर्जी लॉस पूछा है। मैंने तीन फॉर्मूला एक साथ पढ़ाता हूँ। जब रोटेशन की बात, कोलिजन की बात आती है तो एनर्जी लॉस होता है half M one M two upon M one plus M two V one minus V two का omega U one minus U two का होल स्क्वायर। जब रोटेशन की बात आती है, कैपेसिटर में आता है half C one C two upon C one plus C two, potential of one minus potential of two का होल स्क्वायर, या प्लस अगर अपोजिट टर्मिनल को जोड़ा गया, रटा होगा तुमने। ऐसे ही ये रोटेशन में जब एक ही एक्सिस होता है तो half I one I two upon I one plus I two omega one minus omega two का होल स्क्वायर, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, सॉरी लॉस ऑफ एनर्जी है। वैल्यू पुट करो, आंसर निकलेगा, काम खत्म करो। मैं करूँ या छोड़ो, हाफ कर लेना बच्चों, ये तो बहुत फेमस रटा हुआ क्वेश्चन है, ठीक, कर लेना, हो जाएगा। फोर्टीन्थ पार्टिकल दिया है moving along trajectory given by this x, ये वाई होना चाहिए मुझे लग रहा है, y equal to y naught, generally expression इसी टाइप का होता है ना। तो x इक्वल टू, ठीक है, x naught plus a cos omega t one t, omega one है, और ये वाई होना चाहिए, y equal to y naught b sine omega two t. ये एक्स और वाई दिया है, क्या पूछा है, द टॉर्क, टॉर्क, टॉर्क क्या होता है, आर क्रॉस एफ ना, यानी आर क्रॉस एम ए ना, यानी एम बाहर ले लो तो आर क्रॉस ए ना, आर तो दिया ही है, ये तुम्हें दिख रहा है, तो बस ये भी मैं बताने नहीं जा रहा हूँ, तुम सॉल्व करोगे कैलकुलेशन थोड़ा बड़ा आएगा। आई जे के एक्स तो यही है, x naught plus a cos omega one t, ऐसे ही y naught plus b sine omega two t, और ये के जीरो है, ठीक है, एक्स हो गया। और ए चाहिए, ए मतलब इसका डबल डिफरेंस, इसका डबल डिफरेंस करोगे तो एक बार डिफरेंस करोगे तो एक्स नॉट जीरो हो जाएगा, क्या आएगा a omega one sine omega one t minus में, और एक बार और डिफरेंस कर दोगे तो क्या हो जाएगा a minus a omega one का square cos omega one t, और ऐसे ही इसका भी आ जाएगा, ठीक, क्या a b omega two cos omega two t और माइनस में बी ओमेगा टू का square sine omega two t. ये ए है, ये भी ए है, दोनों उठा के रख के आंसर निकाल लेना है। माइनस ए ओमेगा वन का square cos omega one t minus b omega two का square sine omega two t और जीरो। जस्ट इसको सॉल्व कर लोगे आंसर आ जाएगा। और टी इक्वल टू जीरो रख दो, पहले रख दो क्या टी इक्वल टू जीरो, पहले रख दो, क्वेश्चन आसान हो जाएगा। टी इक्वल टू जीरो रखोगे तो ये जीरो हो जाएगा, सब जीरो हो जाएगा बच्चों। टी इक्वल टू जीरो पे निकालना है ना, सब जीरो, आंसर जीरो आना चाहिए, तुम देख लेना थर्ड आंसर होना चाहिए, क्योंकि टी इक्वल टू जीरो पे आसान है question. Fifteenth, solid sphere mass m radius are divided into two equal part. Solid sphere है, इसको दो टुकड़ों में बांट दिया। Fine, unequal part, unequal part, ठीक है, सॉरी कम ज़्यादा हो गया। The first part has mass seven m by eight, तो एम बाई एट हो जाएगा ये, and converted into a uniform disc of radius two a, ठीक है, तो seven uniform disc of radius two a, two r. The second part is converted into uniform solid sphere, ठीक है, सॉलिड स्फीयर में स्फीयर का रेडियस नहीं दिया है, ठीक है। Let L1 be the moment of inertia of the disc about its axis. बच्चों दूसरा वाला पार्ट का कंफ्यूज कर दिया। The second part is converted into uniform disc, uniform solid sphere. तो भैया एम बाई टू जो है, m by eight mass uniform solid sphere में कन्वर्ट किया, तो सॉलिड स्फीयर का मास तो ठीक है, लेकिन उसका रेडियस तो नहीं दिया ना, रेडियस निकालना पड़ेगा। रेडियस कैसे निकलेगा?
रेडियस, रेडियस निकालना पड़ेगा बच्चों, रेडियस निकालने के लिए वॉल्यूम सेम करना पड़ेगा मुझे लग रहा है। ओके अच्छा क्वेश्चन, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, फिर से सुनो। तो क्या डेंसिटी निकालनी पड़ेगी? हाँ फिर से अच्छा क्वेश्चन हो गया। M by eight equal to next solid sphere है ना, दूसरा फर्स्ट पार्ट है ना सॉलिड स्फीयर, तो भैया सॉलिड स्फीयर का फोर बाई थ्री पाई नया आर क्यूब, नया आर क्यूब इनटू इनटू क्या वॉल्यूम हो गया, इनटू डेंसिटी करना पड़ेगा ना, और डेंसिटी कितना रहेगा, कुल मास कितना था एम, और इनटू डेंसिटी कितना था पहले four by three pi capital R cube पहले, तो ये volume into density must be equal to ये नए स्फीयर का, इससे नया रेडियस आ जाएगा। ठीक है बच्चों, और एक बार नया रेडियस आ गया तो अब दोनों का मोमेंट से निकाल लेना है। क्या मैं करूँ या हो जाएगा? मेरे ख्याल से कर लो, ठीक है कर लो। मैं अब बाकी मैं यही बताना चाहता कि देखो कितना आसान है, मुश्किल नहीं है। हाँ थोड़ा देखो ये सब कैलकुलेशन अजीब टाइप का करा देता है, ये अजीब टाइप का। क्या करना है देखो, तुम्हें खुद समझ में आना चाहिए कि रेडियस नहीं मिल रहा है, तो रेडियस मिलने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, नया वाला जो रेडियस मान लो उसका volume into density must be equal to density same होना ना, एक उसी मटेरियल को काटा है, उसको काट पीट के डेंसिटी तो बदला नहीं होगा, तो डेंसिटी सेम रखिएगा, तो volume into density equal to नया मास। ठीक है, इससे रेडियस आ जाएगा। और फिर तुम पहला वाला तो कोई दिक्कत नहीं, पहला तो बहुत आसान है। तो क्या हो जाएगा, the second part is converted into uniform. पहला पार्ट देखो, फर्स्ट पार्ट मास इतना डिस्क, तो उसका तो मोमेंट आ जाएगा सेवन एम बाई एट और डिस्क है into R radius two R का है, M R square one by two, ये पहले का हो गया, किसका, डिस्क का, I one हो गया। और आई टू तुम कैसे निकालोगे, सॉलिड स्फीयर है तो two by five M small R का स्क्वायर, एम की जगह पे एम बाई एट और स्मॉल are यहाँ से नहीं हटा के रख लेना, दोनों का रेशियो निकाल लेना, मेरे ख्याल से आंसर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, देख लेना। A person of mass m sitting on a swing, angular speed if the person stand. बच्चों बोल रहे स्विंग है, स्विंग यहाँ से जब जा रहा है ना तभी एक आदमी खड़ा हो जाता है। तो जब यहाँ से जा रहा है खड़ा हो जाता है तो मैं देखो बच्चों कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, टाइम थोड़ा कम मिल रहा है तो तुम बस देख लेना कैसे किया है। तो बच्चों उसको ना अपने एम जी के साथ साथ M V square by H, actually ये टेंशन टी मान लो है ना, नीचे कौन है एम जी, तो क्या होगा T minus M G equal to M V square by R.
या छोड़ो, उसका जो अपना वेट हो जाएगा ना, वो जी तो रहेगा ही रहेगा, और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो रहेगा ना आर ओमेगा स्क्वायर या वी स्क्वायर बाई are, वो भी रहेगा। इन दोनों के अगेंस्ट काम करना पड़ेगा। तो ये इंटू एम नया weight into height H by two, काम खत्म, इतना है। ये बोल रहे हैं ना, assuming that L, L distance move कर रहा है, तो कर लो, काम खत्म, यही कर लेना है, ठीक है। एंगुलर एम्पलीट्यूड दिया है, एंगुलर वेलोसिटी एंगुलर एम्पलीट्यूड से निकलेगा। वेलोसिटी कहाँ से निकलेगा? एंगुलर एम्पलीट्यूड। अगर ये टी नॉट है तो वेलोसिटी कैसे निकलेगी बच्चा? हाइट कितना नीचे आया देखो, V square equal to U square plus two G H कितना है, R one minus cos theta. ये उठा के तुम इसमें रख लेना और सॉल्व कर लेना, तुम्हारा वर्क डन हो जाएगा। वर्क डन पूछा है ना, हाँ एकदम निकल जाएगा, कर लेना, मैं अभी रख रहा हूँ।